अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क के खास कार्यक्रम parliament डायरी में आप सभी का स्वागत है। विपक्ष ने संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही का बहिष्कार कर दिया। विपक्ष की मांग है कि दोनों सदनों में जो कृषि संबंधी विधेयक पारित कराए जा चुके हैं, सरकार उनको वापस ले। इसके अलावा राज्यसभा के आठ सदस्य जिनका निलंबन किया जा चुका है, सत्र की शेष अवधि के लिए उनका निलंबन वापस हो, लेकिन सरकार ने इन मांगों को मानने से इनकार कर दिया। इसके बाद विपक्षी दल एक एक करके दोनों सदनों की कार्यवाही का बहिष्कार करते हुए बाहर चले गए। विपक्ष की इस एकजुटता को देखते हुए आठ निलंबित सांसद जो कि कल से धरना दे रहे थे संसद परिसर में ही, उन्होंने अपना धरना समाप्त कर दिया। लेकिन इन विपक्षी दलों को सोचना चाहिए था कि आज दोनों सदनों में बहुत महत्वपूर्ण विधेयकों पर चर्चा होनी थी, इस चर्चा में उनको भाग लेना चाहिए था। अब देखिए कि विपक्ष की गैर मौजूदगी में मात्र तीन घंटे में सात महत्वपूर्ण विधेयक पारित हुए हैं। कौन-कौन से विधेयक हैं, इनकी क्या-क्या महत्ता है, इसके बारे में आपको इस विस्तृत रिपोर्ट में बताएँगे। साथ ही बात करेंगे श्रम संबंधी कानूनों की भी, जिनको लोकसभा की मंजूरी मिली है। और खासतौर पर आप देखिए कि जो विधेयक है, श्रम संबंधी विधेयक, ये किस तरीके से जो श्रमिक वर्ग है उसके जीवन में एक नया प्रकाश लाने वाले हैं, उसकी जो सामाजिक सुरक्षा है उसको और मजबूत करने वाले हैं, इस पर भी विस्तृत तरीके से बात करेंगे। तो आइए आपको दिखाते हैं दोनों सदनों में आज कौन-कौन से विधेयक पारित हुए, कौन-कौन से विधेयकों पर चर्चा हुई, किसने क्या कहा, इस पर देखते हैं हमारी ये विस्तृत रिपोर्ट। कांग्रेस के नेतृत्व में कई विपक्षी दलों ने किसानों के मुद्दे और आठ विपक्षी सदस्यों का निलंबन रद्द किए जाने की मांग को लेकर मंगलवार को मानसून सत्र की शेष अवधि में राज्यसभा की कार्यवाही का बहिष्कार करने का फैसला किया। इसके बाद निलंबित सांसदों ने संसद भवन परिसर में अपना धरना खत्म कर दिया। दूसरी तरफ किसानों के मुद्दे पर कांग्रेस और कई अन्य विपक्षी दलों ने लोकसभा की कार्यवाही के बहिष्कार का भी फैसला किया है। गौरतलब है कि विपक्षी दलों ने रविवार को राज्यसभा में हुए हंगामे के चलते सोमवार को आठ विपक्षी सदस्यों को निलंबित किए जाने को लेकर सरकार पर निशाना साधा था तथा इस कदम के विरोध में वे संसद भवन परिसर में अनिश्चितकालीन धरने पर बैठ गए थे। राज्यसभा में कांग्रेस ने सबसे पहले सदन की कार्यवाही का बहिष्कार किया। उसके बाद माकपा, भाकपा, तृणमूल कांग्रेस, एनसीपी, सपा, शिवसेना, आरजेडी, द्रमुक और आम आदमी पार्टी आदि दलों के सदस्य भी सदन से बाहर चले गए। ऊपरी सदन में नेता प्रतिपक्ष गुलाम नबी आजाद ने आठ निलंबित सदस्यों का निलंबन वापस लेने की मांग की। साथ ही उन्होंने कहा कि उनकी सरकार से तीन मांगे हैं। उन्होंने कहा कि सरकार दूसरा विधेयक लेकर आए और यह सुनिश्चित करे कि निजी कंपनियां किसानों की फसलें एमएसपी से कम कीमतों पर नहीं खरीदें।
आज़ाद ने मांग की कि एमएसपी को स्वामीनाथन आयोग के सी टू फॉर्मूले के हिसाब से निर्धारित किया जाना चाहिए और निजी कंपनियों के साथ साथ एफसीआई के लिए भी अनिवार्य हो कि वह एमएसपी से कम कीमत पर किसानों की उपज की खरीद नहीं करें। उन्होंने कहा, जिन सदस्यों को मानसून सत्र की शेष अवधि के लिए निलंबित कर दिया गया है, उनका निलंबन रद्द कर दिया जाए। जब तक सरकार ये तीन चीज़ें नहीं करती, हम सदन की कार्यवाही का बहिष्कार करेंगे। उन्होंने कहा कि समय की कमी ही समस्या की जड़ है। उन्होंने सुझाव दिया कि सदस्यों को अधिक समय तक बोलने की अनुमति मिलनी चाहिए। उन्होंने कहा कि खासकर छोटे दलों को दो तीन मिनट का समय मिलता है, जिसमें बात पूरी नहीं हो पाती। उन्होंने कहा, इसे समय के बंधन में नहीं बांधे। उधर राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने सदन में विपक्ष के सदस्यों के हंगामे के बीच उपसभापति हरिवंश द्वारा दिखाए गए संयम की सराहना की तथा विरोध कर रहे नेताओं के आचरण को नामंजूर करते हुए कहा, मेरी मानो नहीं तो दफा हो वाला रवैया स्वीकार नहीं किया जा सकता। नायडू ने विपक्ष के नेताओं से राज्यसभा की कार्यवाही का बहिष्कार करने के उनके निर्णय पर पुनर्विचार करने तथा सदन में हो रही चर्चा में हिस्सा लेने की अपील की। उन्होंने विपक्ष के इन आरोपों को खारिज कर दिया कि कृषि संबंधी दो विधेयकों को पारित किए जाने के दौरान मत विभाजन की सदस्यों की मांग पर गौर नहीं किया गया। उन्होंने कहा, लोकतंत्र का अर्थ बहस, चर्चा और निर्णय करना होता है, न कि व्यवधान उत्पन्न करना। नायडू ने कहा कि आसन चाहता है कि सदस्यों की पूर्ण भागीदारी के साथ सदन को चलाया जाए। उन्होंने कहा, यदि कुछ लोगों को लगता है मेरी मानो नहीं तो दफा हो जाओ, तो यह नहीं चल सकता। मैं इसे स्वीकार नहीं करूंगा। आपके पास संख्या बल है, आपको अपनी सीट पर रहना चाहिए, मत विभाजन की मांग करनी चाहिए। उधर राज्यसभा ने मंगलवार को दो अहम विधेयकों को पारित कर दिया, जिनमें राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय और राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय की स्थापना से संबंधित है। लोकसभा दोनों विधेयकों को पहले ही मंजूरी दे चुकी है। राष्ट्रीय न्यायालयिक विज्ञान विश्वविद्यालय विधेयक 2020 में गुजरात फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय को राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय के रूप में उन्नयन करने का प्रस्ताव किया गया है। उधर राज्यसभा में मंगलवार को मांग की गई कि पाकिस्तान की नौवहन एजेंसी द्वारा पकड़े गए भारतीय मछुआरों को रिहा कराने के लिए सरकार वहां समुचित प्राधिकार से बातचीत करे। शून्यकाल के दौरान उच्च सदन में यह मुद्दा उठाते हुए कांग्रेस के कुमार केतकर ने कहा कि हाल ही में पाकिस्तानी नौवहन एजेंसी ने छप्पन भारतीय मछुआरों को पकड़ लिया, जो अपने ही जल क्षेत्र में थे। शून्यकाल में कांग्रेस के ही मल्लिकार्जुन खड़गे ने बेरोजगारी का मुद्दा उठाते हुए कहा कि कोरोना वायरस महामारी ने इस समस्या को और अधिक विकराल कर दिया है। उन्होंने कहा कि विश्व बैंक ने भारत को 21 लाख रोजगार हर साल मुहैया कराने का सुझाव दिया था। खड़गे ने कहा कि खुद मोदी सरकार ने हर साल दो करोड़ लोगों को रोजगार देने का वादा किया था, लेकिन आज बेरोजगारों की संख्या इससे कई गुना अधिक हो गई है। उन्होंने कहा कि केंद्रीय विद्यालयों, रेलवे, पुलिस, न्यायपालिका आदि में कुल मिलाकर लगभग 20 लाख पद रिक्त हैं तथा सरकार को तत्काल भर्तियां करनी चाहिए। उन्होंने कहा, अगर नए रोजगार सृजित नहीं किए जा सकते तो कम से कम रिक्त पदों पर ही भर्तियां कर दी जाएं। इस बीच संसद ने सार्वजनिक निजी साझेदारी के तहत चल रहे पाँच आईआईआईटी संस्थानों को राष्ट्रीय महत्व का दर्जा प्रदान करने वाले एक अहम विधेयक को मंजूरी प्रदान कर दी। इस विधेयक के कानून बनने पर ये संस्थान डिग्री जारी कर सकेंगे। राज्यसभा ने मंगलवार को भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान विधियाँ संशोधन विधेयक 2020 को पारित कर दिया। लोकसभा इसे बजट सत्र में ही पारित कर चुकी है। ये पाँच ट्रिपल IT संस्थान भागलपुर, सूरत, रायचूर, भोपाल और अगरतला में स्थापित किए जा चुके हैं। शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने यह विधेयक सोमवार को उच्च सदन में चर्चा के लिए रखा था। इसके अलावा संसद ने अनाज, तिलहनों, खाद्य तेलों, प्याज तथा आलू को आवश्यक वस्तुओं की सूची से बाहर करने के प्रावधान वाले एक विधेयक को भी मंजूरी प्रदान कर दी। राज्यसभा ने इससे संबंधित आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक को चर्चा के बाद ध्वनिमत से पारित कर दिया। लोकसभा इसे 15 सितंबर को ही पारित कर चुकी है। यह विधेयक कानून बनने के बाद इससे संबंधित अध्यादेश का स्थान लेगा। इस विधेयक का मकसद निजी निवेशकों की कुछ आशंकाओं को दूर करना है। व्यापारियों को अपने कारोबारी गतिविधियों में अत्यधिक नियामक हस्तक्षेप को लेकर चिंताएँ बनी रहती हैं। उधर राज्यसभा में मंगलवार को समाजवादी पार्टी ने बच्चों को उत्पीड़न से बचाने की मांग करते हुए सुझाव दिया कि उनके बेहतर भविष्य के लिए देश में अगले दस वर्षों तक बच्चों पर केंद्रित योजना बनाई जानी चाहिए और स्थानीय निकायों को बच्चों को सुरक्षित माहौल देने के लिए सीधे तौर पर जवाबदेह बनाया जाना चाहिए। शून्यकाल में यह मुद्दा उठाते हुए सपा के रवि प्रकाश वर्मा ने कहा कि कोरोना वायरस का संक्रमण फैलने से रोकने के लिए देश भर में लॉकडाउन लागू किया गया था और इस दौरान स्कूल कॉलेज बंद हो गए। वर्मा के अनुसार राष्ट्रीय बाल आयोग ने सूचना दी है कि लॉकडाउन के शुरुआती दो चरणों के दौरान करीब बानवे हजार बच्चों के साथ दुर्व्यवहार और उत्पीड़न के मामले सामने आए। यह अत्यंत दुखद और चिंतनीय है। इस बीच सहकारिता क्षेत्र के बैंकों को बैंकिंग क्षेत्र की नियामक संस्था भारतीय रिजर्व बैंक के निगरानी दायरे में लाने के प्रावधान वाले एक विधेयक को मंगलवार को संसद की मंजूरी मिल गई। इस विधेयक का उद्देश्य जमाकर्ताओं के हितों की रक्षा करना है। राज्यसभा ने इस प्रावधान वाले बैंकिंग नियमन संशोधन विधेयक 2020 को ध्वनिमत से पारित कर दिया। विधेयक को लोकसभा 16 सितंबर को पारित कर चुकी है। यह विधेयक कानून बनने के बाद उस अध्यादेश की जगह लेगा जिसे 26 जून को लाया गया था। पीएमसी बैंक घोटाले की पृष्ठभूमि में लाए गए इस विधेयक का उद्देश्य सहकारी बैंकों में पेशेवर तौर तरीकों को बढ़ाना, पूंजी तक पहुँच को बेहतर बनाना, प्रशासन में सुधार लाना और रिजर्व बैंक के माध्यम से समुचित बैंकिंग व्यवस्था को सुनिश्चित करना है। राज्यसभा में विधेयक पर संक्षिप्त चर्चा का जवाब देते हुए वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने कहा कि जमाकर्ताओं के हितों की पूर्ण रक्षा करने के लिए ये प्रावधान किए गए हैं। उधर राज्यसभा में मंगलवार को सरकार से मांग की गई कि बीजों और कीटनाशकों की गुणवत्ता अच्छी नहीं होने की वजह से किसानों की फसलें खराब हो जाने पर इन बीजों तथा कीटनाशकों का उत्पादन करने वाली कंपनियों का जवाबदेह ठहराया जाना चाहिए और उनसे किसानों को समुचित मुआवजा दिलाया जाना चाहिए। भाजपा के डॉक्टर अशोक वाजपेयी ने शून्यकाल में महँगे बीजों तथा कीटनाशकों का मुद्दा उठाते हुए कहा कि कई बार इनकी गुणवत्ता अच्छी न होने की वजह से किसान की पूरी फसल खराब हो जाती है। उन्होंने कहा कि इन दिनों देश में कई कंपनियाँ हाइब्रिड बीजों और तरह तरह के उन्नत बीजों का दावा करते हुए कारोबार कर रही हैं। इनमें कई बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ भी शामिल हैं। इस बीच संसद ने कंपनी कानून में संशोधन के लिए लाए गए एक विधेयक को मंगलवार को मंजूरी दे दी, जो विभिन्न शमनीय यानी कंपाउंडेबल कृत्यों को अपराध के दायरे से बाहर करने और देश में कारोबार की सुगमता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से लाया गया है। कंपनी संशोधन विधेयक 2020 को राज्यसभा ने संक्षिप्त चर्चा के बाद ध्वनिमत से पारित कर दिया। चर्चा के दौरान ज्यादातर विपक्षी दलों के सदस्य सदन में मौजूद नहीं थे। विपक्ष के आठ सदस्यों को शेष सत्र के लिए निलंबित करने के विरोध में विपक्ष के कई दलों के सदस्य सदन की कार्यवाही में हिस्सा नहीं ले रहे हैं। लोकसभा इस विधेयक को 19 सितंबर को पारित कर चुकी है। उधर लोकसभा ने मंगलवार को उपजीविका जन्य सुरक्षा, स्वास्थ्य और कार्यदशा संहिता 2020, औद्योगिक संबंध संहिता 2020 और सामाजिक सुरक्षा संहिता 2020 से संबंधित विधेयकों को मंजूरी दे दी। इनमें किसी प्रतिष्ठान में आजीविका सुरक्षा, स्वास्थ्य और कार्यदशा को विनियमित करने, औद्योगिक विवादों की जांच और निर्धारण तथा कर्मचारियों की सामाजिक सुरक्षा संबंधी प्रावधान किए गए हैं। निचले सदन में विधेयक पर हुई चर्चा का जवाब देते हुए श्रम मंत्री संतोष कुमार गंगवार ने कहा कि सरकार प्रवासी मजदूरों को लेकर काफी संवेदनशील है। अब प्रवासी मजदूरों का डेटा बैंक तैयार करने का प्रावधान किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि यह व्यवस्था की जा रही है कि प्रवासी मजदूरों को उनके मूल निवास स्थान पर जाने के लिए नियोक्ता द्वारा साल में एक बार यात्रा भत्ता दिया जाए। विधेयक पर चर्चा के दौरान केंद्रीय श्रम मंत्री संतोष कुमार गंगवार ने कामकाज के बदलते परिवेश में श्रम कानूनों में संशोधन को जरूरी बताते हुए कहा कि सरकार की तरफ से लाए गए विधेयकों से श्रमिकों के लिए सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित होगी। गंगवार ने कहा कि किसी भी व्यवस्था को समय के साथ गतिशील और परिवर्तनशील नहीं रखा गया तो वह बदलते परिवेश में निष्प्रभावी हो सकती है। इसी सिद्धांत को लेकर श्रम कानूनों में संशोधन किया जा रहा है। विधेयक रखते हुए गंगवार ने कहा कि कई ऐसे कानून थे जो 50 साल पुराने हो गए थे, उनमें बदलाव की जरूरत थी। नए संशोधनों में श्रमिकों के लिए सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित होगी। मंत्री ने कहा कि आज़ाद भारत के तिहत्तर वर्षों की यात्रा में आज के समय में कामकाज के वातावरण में अप्रत्याशित परिवर्तन हो गया है। बदले हुए कार्य जगत में दुनिया के कई देशों ने श्रम कानूनों में बदलाव किया है। अगर हम श्रम कानूनों में समय रहते बदलाव नहीं करते हैं तो श्रमिकों के कल्याण और विकास के उद्देश्य को पूरा नहीं कर पाएंगे। तो ये थी दोनों सदनों की आज की कार्यवाही। अगली कड़ी में आपके साथ फिर जुड़ेंगे और बताएंगे दोनों सदनों में ऐसा क्या हुआ जो आपके लिए जानना है जरूरी।